भाई PS5 से रिलेटेड इंटरनेट फोरम्स के ऊपर एक क्वेश्चन लगातार बना रहता है कि PS5 तो ले ली, अब GAMES कौन सी खेलूं? तो आज मैंने उन भाइयों के लिए जिन्होंने अभी भी PS5 ली है, ऐसी तीन गेम सजेस्ट करने वाला हूं कि तुम्हें समझ आ जाएगा तुमने कौन सी बला ली है। मतलब अगर PS5 की असली ताकत तुम्हें पता करनी है तो किसी भी और गेम से पहले ये तीन गेम जरूर खेलना। और चिंता मत करो, ये तीन गेम सबसे सस्ती कहां से मिल सकती हैं ये भी बताऊंगा। तो अगर आप लोगों ने सोनी का PS5 लिया है तो सबसे पहली गेम भी सोनी की ही खेलनी बनती है और वो है Spiderman 2। प्ले स्टेशन स्टोर पे ये आप लोगों को 5000 की मिलेगी, AMAZON के ऊपर ये आप लोगों को 4300 की मिलेगी, और अगर प्री ओन्ड मार्केट में देखना चाहते हो तो गेम लूट जैसी वेबसाइट के ऊपर आप लोगों को ये 3200 की मिलेगी। प्ले स्टेशन स्टोर से इसको सिर्फ तभी खरीदने का फायदा है अगर आप डिजिटली ओन करना चाहते हो। अब अगर आप लोग गेमिंग को थोड़े टाइम से भी फॉलो कर रहे हो तो प्रॉबेबली आपको पता होगा कि Spiderman 2 से पहले मार्वल स्पाइडरमैन और स्पाइडरमैन माइल्स मोरालेस ये दोनों ही GAMES इससे पहले आ चुकी हैं। तो अब एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन उठता है कि क्या Spiderman 2 खेलने से पहले वो दोनों GAMES खेलना जरूरी है? देखो, ऑल्दो Spiderman 2 के जो इवेंट्स हैं वो ऑब्वियसली स्पाइडरमैन 1 और माइल्स मोरालेस के बाद में ही होते हैं, it's like a sequel to both of them, but story का कुछ खास कनेक्शन नहीं है दोनों से, और गेम प्ले तो बहुत ही एडवांस्ड है compare to both the previous games, इसलिए ये गेम बिल्कुल भी डिपेंडेंट नहीं है प्रीवियस स्पाइडरमैन GAMES पे। सो, बिना किसी चिंता के इसको खेलो और आपको समझ आएगा कि PS5 में कितने अमेजिंग लेवल की गेमिंग हो सकती है, खासकर जब आप डुअल सेंस यूज करोगे ना इसका। I think this is one of the best games जिसमें डुअल सेंस की सारी कैपेबिलिटीज का अच्छे से इंप्लीमेंटेशन हुआ है। फिर चाहे वो अडेप्टिव ट्रिगर्स हो गए या फिर हैप्टिक फीडबैक, सभी चीजें मिलकर गेम के एक्सपीरियंस को बहुत ऊपर ले जाती हैं। और प्रीवियस स्पाइडरमैन GAMES में एक दो कमियां भी थी, जैसे कि टाइम ट्रैवल नहीं कर पाते थे हम इजीली हर जगह, वो सारी चीजें भी इसमें ऐड कर दी गई हैं, तो गेम प्ले और फन बन चुका है। And the best part about this game is Venom. भाई वेनम का जो कैरेक्टर ऐड करा है ना गेम के अंदर, शेफ्स किस भाई, मजा आ गया। पर्सनली मैं बहुत स्केप्टिकल था इस बात को लेकर कि कैसे इंप्लीमेंट करेंगे वेनम का कैरेक्टर, अलग से दिखाएंगे, एक सिम्बियोट की तरह दिखाएंगे, पीटर या माइल्स मोरालेस को ट्रांसफॉर्म करेंगे, या फिर वो एक एंटेगनिस्ट होगा। और मैं स्पॉइल नहीं करूंगा, but I was pleasantly surprised Venom का असली रूप देखकर इस गेम में। Okay, next game on the list is Ghost of Tsushima. भाई ये इतना सक्सेसफुल टाइटल है कि शायद ही कभी इस पे कोई डिस्काउंट आया हो प्लेस्टेशन स्टोर पे, एंड बाकी रिटेलर्स पर भी छोटा मोटा डिस्काउंट ही होता है इस पे। तो प्लेस्टेशन स्टोर पे ये मिल जाती है आपको फाइव थाउजेंड रुपीज की, AMAZON और फ्लिपकार्ट दोनों पर ही four thousand two hundred and ninety rupees की। बट हाँ, गेम लूट पर आप लोगों को ये प्री ओन्ड मिल जाती है two thousand one hundred and forty nine rupees की। तो अगर आपके पास एक डिस्क वाला PS5 है, गेम लूट से खरीदना ही बेस्ट ऑप्शन रहेगा। बाकी डिजिटल PS5 वाले तो भाई करो जेब में छेद। एंड भाई Ghost of Tsushima का तो क्या ही कहना, ये अभी रिसेंटली पीसी पर भी रिलीज हुई थी और जो लोग इस गेम से अभी तक वंचित थे उन सबको भी अपना दीवाना बना गई। ये गेम जानी जाती है अपने ब्यूटीफुल गेम वर्ल्ड के लिए और अपने अमेजिंग कॉम्बैट के लिए। गेम में आप जिन सकाई की तरह खेलते हो, जो कि जापान में होने वाली फर्स्ट मंगोल इन्वेजन के टाइम पे Tsushima land को प्रोटेक्ट करता है। गेम के सारे मिशंस बहुत ही इमर्सिव हैं, बहुत ही डिटेल्ड हैं और आप कहीं ना कहीं अपने आप को खोता हुआ पाओगे इस गेम की स्टोरी में। मतलब गेम के एंड तक आप लिटरली जिन सकाई को देखकर ये बोलोगे he is literally me. Game के कॉम्बैट को अप्रोच करने के भी बहुत सारे अलग अलग तरीके हैं और आप अपनी लाइकिंग के हिसाब से उनको यूज कर सकते हो। आप सुपर अग्रेसिव होकर भी खेल सकते हो या फिर स्टेल्थ मोड में भी खेल सकते हो। आपके पास अलग अलग स्टांसेस और आर्मर्स की भी चॉइस होती है गेम स्टाइल को अपने हिसाब से मॉडिफाई करने के लिए। I mean game बहुत ही वैरायटीफुल है हर तरीके से और प्लेयर हमेशा एंगेज्ड रहेगा, बहुत ज्यादा इन्वॉल्व रहेगा इसमें। It genuinely leaves a lasting impression on you. And obviously game का कैंपेन खेलने के लिए आपको ऑनलाइन जाने की बिल्कुल नीड नहीं है, बट I suggest कि अगर आपके पास एक अच्छा इंटरनेट कनेक्शन है तो Ghost of Tsushima लेजेंड्स, जो कि Ghost of Tsushima का एक ऑनलाइन वर्जन है, उसको भी ज़रूर खेलना। वो गेम में इंक्लूडेड आता है, आपको अलग से परचेज नहीं करना है। एंड सबसे अमेजिंग बात कि वो मेन गेम से बहुत डिफरेंट है, बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट। काफ़ी लोगों को ये बात नहीं पता, उनको लगता है शायद मेन स्टोरी को ही हम को ऑप मोड में शायद बाकी लोगों के साथ खेल सकते हैं, बट ऐसा नहीं है। Ghost of Tsushima Legends basically Japan की माइथोलॉजी पर बेस्ड है और इसमें सुपर नेचुरल एलिमेंट्स भी हैं। इसमें आप अपनी टीम्स बना सकते हो बाकी टीम्स के अगेंस्ट कम्पीट करने के लिए और इन गेम करेंसी विन करने के लिए। सो या Ghost of Tsushima Legends भी वर्थ चेकिंग आउट है, प्लीज जरूर खेलना इसको भी। Finally as a new PlayStation 5 owner जो तीसरी गेम आप लोगों को खेलनी ही चाहिए वो है The Last of Us Part 2 remastered. PlayStation store पे इसका प्राइस है थ्री थाउजेंड रुपीज, AMAZON पर एक रुपया सस्ती मिल जाएगी two thousand nine hundred ninety eight rupees की। गेम लूट पर सैडली ये आउट ऑफ स्टॉक है, बट don't worry, वहां पर रीस्टॉक करते रहते हैं ये लोग games. Yes, the game is a sequel to The Last of Us Part 1, but Spiderman की तरह ही इसको भी खेलने और समझने के लिए आपको प्रीवियस गेम खेलने की इतनी नीड नहीं है, क्योंकि गेम इसी पर्सपेक्टिव से बनाई गई है कि पहली वाली गेम जिसने नहीं भी खेली उसको भी स्टार्टिंग में प्रीवियस पार्ट की एक थोड़ी सी जिस्ट दे दी जाती है सो that एक हेड स्टार्ट मिल जाए। इस गेम में फॉर the most part आपको दो प्लेबल कैरेक्टर्स मिलते हैं, एली और एबी। इन दोनों की ही अपनी अपनी स्टोरीज और भसूड़ियां चल रही हैं और इनके लाइफ पाथ कैसे और क्यों क्रॉस होते हैं ये देखने के लिए आपको पूरी गेम खेलनी पड़ेगी और इसी के ऊपर पूरी स्टोरी बेस्ड भी है। गेम बहुत देर तक हमें नहीं बताती कि इन दोनों का कनेक्शन क्या है आपस में, but when we get to know तो वो एक बहुत ही इमोशनल मोमेंट होता है and then all the dots start connecting. अब गेम की स्टोरी एक पोस्ट एपोकलिप्टिक वर्ल्ड के अंदर सेट है, तो उस हिसाब से गेम वर्ल्ड का जो एनवायरनमेंट है ना वो बहुत ही ब्यूटीफुल बनाया गया है। मतलब इस गेम को खेल के वैसी फीलिंग आती है जैसे दिल्ली वालों को पहाड़ों पर जाने पे फीलिंग आती है ना, एग्जैक्टली। गेम के अंदर इतनी लश ग्रीनरी दिखाई गई है, अबैंडन्ड बिल्डिंग्स, ऑल्दो बहुत ही ईयरी सी वाइब आती है, थोड़ी थोड़ी फटती भी है गेम खेलते खेलते, बट कहीं ना कहीं एक सूदिंग सी फीलिंग भी है उस गेम वर्ल्ड में। कॉम्बैट में गन्स, ग्रेनेड्स, मोलोटॉव जैसे वेपन्स तो यूज कर ही सकते हो। इनफैक्ट आप इसमें बो एंड एरो भी यूज करके खेल सकते हो, जो कि मेरा पर्सनल फेवरेट वेपन है इस गेम में। सो, अगर आप कोई ऐसी स्टोरी गेम ढूंढ रहे हो जिसके एंड तक आपको रोना आ जाए, definitely check out The Last of Us Part 2। So this is it guys, ये थे मेरी टॉप 3 रिकमेंडेशंस उन लोगों के लिए जिन्होंने अभी अभी PS5 खरीदी है और वो कंफ्यूज्ड हैं कि कौन सी गेम्स से स्टार्ट करना चाहिए। AMAZON के Affiliate लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, बाकी जगह तो आप खुद ही ढूंढ सकते हो। और वीडियो यूजफुल लगी है तो प्लीज लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, भाइयों का चैनल है ये। चलो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए आदियोस।